जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे कि भाई साहब इस टाइम अगर आप अपने घर पर red oxide से दोस्तों पेंट करना चाहता है, हालांकि red oxide एक पेंट नहीं है, सीमेंट पर मिक्स करके दोस्तों उसको रंग किया जाता है, कलर किया जाता है, तो जाहिर सी बात है बिल्कुल भी नेचुरल है, आपको एक्स्ट्रा इसमें पेंट करने का कोई भी जरूरत नहीं है। जाहिर सी बात है दोस्तों आप इस वीडियो पर आ चुका है, या तो आप अपने घर पर टाइल्स नहीं लगा सकते क्योंकि टाइल्स में ज़्यादा पैसा लगता है, या फिर दोस्तों आप लोग कारपेट नहीं लगवाना चाहता क्योंकि कारपेट भी दो चार साल बाद दोस्तों ख़राब हो जाता है, या फिर आप लोग फ्लोर का पेंट नहीं करेंगे क्योंकि उसमें ट्रैफिक आने से फ्लोर पेंट कई बार उड़ भी जाता है। एक नेचुरल तरीका से आप लोग चाहता है कि हमारे घर पर जब हम लोग उस पर कंक्रीट करें तब प्लास्टर के ऊपर दोस्तों सीमेंट का घोल में red oxide मिक्स कर देंगे और हमारा जो फ्लोर है वो भैया चकाचक देखना शुरू हो जाएगा। तो भाई साहब एक रूम हमारा है और एक रूम अगर हमारा है तो उस रूम पर अगर हम लोग red oxide को करेंगे तो इस टाइम करंट हमारा कितना खर्चा आएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, red oxide जो होता है वो एक किलो की पैक में आता है। शालीमार जो कंपनी है सबसे ज्यादा अच्छा भी है और टाटा का कंपनी भी है। एक लीटर red oxide जो है उसका प्राइस है, हालांकि एमआरपी बहुत ही है एक सौ सत्तर अस्सी उसमें एमआरपी लिखा रहता है, लेकिन आपको एक सौ पचास रुपया में मिल जाएगा दोस्तों red oxide. red oxide आपको करना कैसा है, जब आप लोग अपनी जो फ्लोर है उस पर जब आप लोग कंक्रीट करेंगे, कंक्रीट हो जाने के बाद उसको जो हमारा रुस्सा होता है प्लास्टर का, अच्छे से दोस्तों साफ सफाया करके करने के बाद थोड़ी प्लास्टर करने के बाद हम उस पर जब सीमेंट का घोल बनाता है, सीमेंट में जब पानी डाल के उसको पतला करता है, उस टाइम हम लोग red oxide जो होता है, जो पाउडर फॉर्म में आता है, उसको भैया कर देता है मिक्स। अब मिक्स करने के बाद दोस्तों हमारा जो घोल है सीमेंट का वो भी लाल बिल्कुल भी हो जाता है। अगर आप लोग रेड करेंगे तो लाल होगा, येलो ऑक्साइड करेंगे तो उसमें आपको येलो होगा, अगर ग्रीन करेंगे तो ग्रीन, पांच छह कलर आपको देखने में मिल जाएगा। red oxide का अगर खर्चा की बात करें कि भाई साहब कितना रुपया खर्चा है, तो सपोज हमारा जो फ्लोर है हमारे इंडिया पर दोस्तों लगभग 100 से 120 स्क्वायर फीट का हमारा फ्लोर होता है। एक रूम का हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों, ज्यादा वाला नहीं, एक रूम का फ्लोर red oxide करने में कितना खर्चा आएगा। तो हमारे इंडिया पर 120 स्क्वायर फीट हम लोग मान के चले कि एक हमारा फ्लोर में 120 स्क्वायर फीट है। अब 120 स्क्वायर फीट को अगर हम लोग फ्लोर पेंट करेंगे तो उसका खर्चा आएगा कितना दोस्तों मालूम है आपको दोस्तों? जो फ्लोर फ्लोर red oxide है वो red oxide एक किलो का प्राइस डेढ़ सौ रुपया है और एक किलो में आपका अप्रोक्स साठ यानी कि सिक्सटी स्क्वायर फीट दोस्तों जो आपका फ्लोर है वो कवर देगा। तो हमारा कितना है दोस्तों, 120 स्क्वायर फीट। भाई साहब दो किलो दो किलो red oxide लाओ और एक आपका फ्लोर जो है पूरा दोस्तों चकाचक करके चला जाओ। इसमें क्या होगा, इसमें फ्लोर red oxide हो जाने के बाद आप चाहे तो उस पर वॉक्स भी कर सकते हैं दोस्तों, वैक्स, जो वैक्स करने के बाद एक चिकनाईपन होता है वो भी आप लोग कर सकता है red oxide हो जाने के बाद। लेकिन हम लोग नॉर्मली अगर red oxide करेंगे तो red oxide का फायदा यही है कि जब तक आपका फ्लोर में सीमेंट चिपक के रहेगा, जो आपका आपने नेट किया है वो जब तक चिपक के रहेगा तब तक दोस्तों उसका जो नेचुरल कलर है वो दिखता रहेगा दोस्तों। करने का तरीका भी हमने बता दिया दोस्तों। और red oxide का और भी ज़्यादा वो बेनिफिट है। इसमें आपको क्या होता है कि हमारा फ्लोर हो जाने के बाद उस पर हम लोग फ्लोर पेंट करता है। अगर सही तरीका से हम लोग फ्लोर पेंट नहीं लगा सकती भैया तो उखड़ जाता है। इसलिए रूरल्स एरिया फिर या फिर दुकानों पर, गोडाउनों पर या फिर बेडरूम पर भी दोस्तों, या फिर जो हमारा डाइनिंग हॉल हो गया उस पर भी red oxide बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। यूज़ करने का तरीका भी दोस्तों मैं आपको बता दूं, मान लीजिए एक, एक किलो आपका red oxide है, उसमें आपको तीन से चार किलो लेना है जो हमारा सीमेंट हो गया, ब्लैक सीमेंट जो, जो हमारा जिस पर हम लोग कंक्रीट का काम करता है भैया, जिस पर हम लोग प्लास्टर करता है, वही सीमेंट। एक किलो red oxide लीजिए और चार किलो सीमेंट लीजिए, उसको अच्छे से मिक्स करें। पाउडर दोनों ही तो पाउडर है, red oxide भी पाउडर है और हमारा सीमेंट भी पाउडर है, दोनों, दोनों को अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करते करते दोस्तों देखना है कि भैया लाल लाल, अगर red oxide है तो जाहिर सी बात है उसका कलर जो है लाल लाल लिखेगा, और जैसे लाल हो जाएगा बस एक बाकेट में लीजिए, red oxide को ढालिए, अच्छे से घोलिए। घोलने के बाद जैसे दोस्तों हम लोग सीमेंट का लेयर करता है दोस्तों, जो हमारा पतरा होता है उससे जैसे जैसे हम लोग घिसाई करेंगे तो उसका जो कलर है, नेचुरल जो कलर है वो कलर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। और उसको हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्यूरिंग करना इसमें जरूरी होता है। जैसे ही आपका red oxide हो चुका है, जाहिर सी बात है क्योंकि सीमेंट का ऊपर ही, प्लास्टर का ऊपर ही, कंक्रीट का ऊपर ही red oxide किया जाता है। तो जैसे हमारा red oxide हो जाता है उसको अच्छे से आपको दोस्तों चारों तरफ पानी को बांध लेना है और कम से कम चार से लेकर पाँच दिन तक आपको उस पर डुबो के रखना है।
जैसे जैसे दोस्तों तीन से चार दिन हो जाने के बाद जब आप उस पानी को निकाल देंगे तो देखना कि आपका जो फ्लोर है वो नेचुरल तरीका से दोस्तों रेड की तरफ दिखाई देगा। अब उसमें एक गलती यही हो जाता है कि भैया आज हमने red oxide करा है तो जैसे हम लोग उसमें पानी को बंद कर देता है चारों तरफ, और अगर कोई बच्चे घर पर है तो बार बार करके जाता है, चला जाता है दोस्तों उस जगह पर। हालांकि उसमें बिल्कुल भी जाना नहीं चाहिए, पानी से चारों तरफ बंद दो और चार दिन तक वैसे रहना दो। अगर कोई आदमी पैरों में धूल या फिर कुछ मिट्टी होकर उस जगह पर जाएगा तो पानी में जितना मिट्टी का घोल होगा वो दोस्तों बैठ जाएगा, बिल्कुल भी पकड़ लेगा जो आपका फ्लोर है उसमें। इसलिए साफ सुथरा होना जरूरी है। और प्राइस तो दोस्तों हमने बता ही दिया है कि भाई साहब उसका प्राइस है डेढ़ सौ रुपये में आपको आराम से मिल जाएगा। दोस्तों हमारे चैनल पर आपको हर एक चीज़ बिल्डिंग से जुड़ी, घर से जुड़ी सभी चीज़ों का दोस्तों हमने स्टार्ट किया है भैया कि कॉस्ट कितना है, करने का लगाने का खर्चा कितना है, सब कुछ एक एक चीज़ के बारे में दोस्तों डिटेल से समझाएंगे। हमने पिछले दस दिन से ऐसा कर रहा है और आगे भी हर एक चीज़ जो आपका घर में दरकार है, ज़रूरत है, अगर उस चीज़ को आप लोग खरीदने से पहले भैया हमारे वीडियो को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि भैया इतना रुपया खर्चा है। तो एक फ्लोर में दो किलो का दोस्तों ज़रूरत होता है red oxide और दो किलो का प्राइस है अप्रोक्स तीन सौ रुपया। तीन सौ रुपया में आपका एक फ्लोर कंप्लीट हो जाएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।